क्या आराध्या को जबर्दस्त मीडिया अटेशन मिलने से परेशान है एश्वर्या सुनकर बयान होंगे हैरान बलिवुट से लेब्स के साथ ही साथ सोशल मीडिया पर स्टार किड्स का भी जलवा देखने को मिलता है अक्सर उनकी लेटेस्ट पोटोज सामने आते ही वायरल हो जाते हैं स्टार किड्स की लिस्ट में सुहाना अबराम से लेकर मीशा तक का नाम शामिल है वहीं अमिता बच्चन की पोती आराध्या को भी मीडिया काफी पसंद करती है ऐसे में पहले भी कई से लेब्स अपने बच्चों को मिल रही मीडिया एटेशन पर बयान दे चुके हैं ऐसे में अब एश्वर या राध्या बच्चन का बयान सामने आया है अभिशेक बच्चन और एश्वर या राय बच्चन की बेटी आराध्या बच्चन को हर कोई पसंद करता है एक तरफ जहां आराध्या के पोटोज सोशल मीडिया पर तेजी से वायर हल हो जाते हैं वहीं दूसरी और आराध्या भी मीडिया को देख खूब पोज देती है मीडिया भी अकसर स्टार किड्स को कैमरे में किद करते हुए नजर आती है ऐसे में एश्वर या राय बच्चन ने अब आराध्या को मिल रहे मीडिया आटेशन पर बयान दिया है दरसल हाल ही में पिंक अविला के एक इंटर्व्यू में एश्वर या राय बच्चन से पूछा गया कि क्या छोटे बच्चों को जरूरत से ज्यादा अटेशन मिलने और आराध्या बच्चन को इस तरह पेप्राजी के क्याप्चर करने से एश्वर या परिशान होती है इस सवाल के जवाब पर एश्वर या राय बच्चन ने कहा कि ये हमारे चुने हुए जीवन का एक हिस्सा है इसमें नाराजगी कैसी ये हमारी इंडिस्ट्री का एक पात्र है जहां स्टार किड लाइम लाइट में रहते हैं उनकी फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आते ही तेजजी से वायल हो जाते हैं वैसे बात एशवर्या के प्रोफेशनल फ्रंट की करें तो हाल ही में एशवर्या ने फिल्म मले फिसेंद, दमिस्ट्रेस और फिवल में जेलीना जोली के किरदार को हिंदी में आवाज दी है फिल्म के हिंदी ट्रेलर को दशकों का काफी प्यार मिल रहा है गौर तलब है कि पूर्ध विश्व सुंदरी करीब 10 साल बाद किसी हॉलिवुड फिल्म का हिस्सा बनी है इस से पहले वे पिंक पैंट थर दो में नजर आ चुकी है